सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को रेड बटन दबाकर और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंच सकें।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को रेड बटन दबाकर और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आने वाली हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
ये आप एक सिर्फ ऑडियो समझ रहे होंगे, दरअसल ये एक सिर्फ ऑडियो फाइल नहीं है, इसके अंदर बहुत सारा data मौजूद है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनदीप सिंह और आप फिर से देख रहे हैं NTC network और कंप्यूटर बेसिक की इस सीरीज़ में मैं आपके पास लेके आया हूं एक ऐसा समाधान जिससे आप अपने data को हमेशा के लिए सुरक्षित कर सकते हैं और कोई अगर आपके data के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है या कुछ ढूंढने की कोशिश करता है आपके खुफिया पिक्चर्स को या आपकी वीडियोस को, तो उसको काफ़ी मुशक्क़त करनी पड़ेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं आपको ये शुरू करके दिखाता हूँ कि ये फाइल आखिर है क्या। तो सबसे पहले मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा, जैसे ये डिटेल मैंने आपको दिखा दी है। तो ये फाइल, इसका मैं साइज शो करके दिखाता हूँ आपको। देखो, ये साइज में मैं इसके पास में ले जाता हूँ। तो दोस्तों आपने देखा होगा इस फाइल का साइज है सताईस एम बी और इसको जब मैं प्ले करता हूँ तो ये सिर्फ
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को रेड बटन दबाकर और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आने वाली हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
ये आपको देखने में सिर्फ एक ऑडियो फाइल लग रही होगी, दरअसल ये एक ऑडियो फाइल नहीं है, इसके अंदर बहुत सारा मेरा data मौजूद है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। मैं इसका सिर्फ पिछली एक्सटेंशन चेंज करूँगा जिप फाइल में। मैंने डॉट जिप किया है और जब मैं इसको डॉट जिप करूँगा तो ये एक कंप्रेस फोल्डर बन जाएगा और इस कंप्रेस फोल्डर को जब मैं डबल क्लिक करूँगा तो इसके अंदर एक और फोल्डर बन जाएगा। तो जब मैं इस फोल्डर को एक्सट्रैक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये एक्सट्रैक्ट हो गया है। इसको फोल्डर को जब मैं खोलता हूँ तो इसके अंदर मेरी बहुत सारी जो मेरा data है वो मौजूद है, जैसे ही ये मेरे चैनल का लोगो पिक्चर और ये एक और मेरा दूसरा चैनल है उसका लोगो पिक्चर। ठीक है, तो ये ये एक वीडियो फ़ाइल है, ये एक जेपीजी फ़ाइल है, ये पिंग फ़ाइल है और आप इसके अंदर जितनी चाहे उतनी फोटोग्राफ्स और वीडियोस को जिप करके, उसको कंप्रेस करके और इसका एक आप तैयार कर सकते हो गुप्त, जिसको कहते हैं फोल्डर, जो अगर कोई इसको चलाने की कोशिश भी करेगा तो वो सिर्फ़ एक एम पी थ्री साउंड सुन सकता है, इसके अलावा उसके हाथ कुछ नहीं लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, इसकी स्टार्टिंग प्रोसेस कैसी है और ये कैसे बनता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना जितना भी data है, मैं आपको शुरुआत में करके बताता हूँ, जैसे ये मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो मान लीजिए ये आपका फोल्डर है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। मान लीजिए ये आपका एक फोल्डर है जिसके अंदर आपने अपने फ़ोटोज़, वीडियोस और अपना कुछ भी आपने रिकॉर्डिंग्स वगैरह जो भी आपने सेव करनी है या दूसरों से छुपा के रखनी है, वो आप इस फोल्डर में डाल देते हैं। तो जैसे मैंने इस फोल्डर में ये कुछ फ़ोटोज़ डाल दी, ठीक है। और साथ में ये एक एम पी थ्री सॉन्ग, आप चाहे तो कोई फ़ोटो ले सकते हैं, कोई वीडियो फ़ाइल ले सकते हैं, आप कोई भी फ़ाइल ले सकते हैं। तो स्टार्टिंग कैसे करनी है, इसको जिप कैसे करना है, सबसे पहले आपको इस फोल्डर के अंदर जो भी अपना data सेव करना है वो इस फोल्डर के अंदर डालें। उसके बाद इस फोल्डर को आप कंप्रेस यानी जिप फ़ाइल में कंप्रेस कर दें। तो जैसे मैं इसको सेंड टू करता हूँ एज ए कंप्रेस फोल्डर, आप किसी तरह का software भी यूज़ कर सकते हैं इसको कंप्रेस करने के लिए। तो ये मैंने कंप्रेस कर दिया है। तो ये टेस्ट डॉट जिप नाम से एक फोल्डर तैयार हो गया है। तो इसके साथ आपको ऐसी फ़ाइल अटैच करनी है जो आप दूसरों को दिखाना चाहते हो, भाई ये सिर्फ़ ये चीज़ है। जैसे कोई फोटो दिखाना चाहते हो, कोई गाना दिखाना चाहते हो, भी चलाने वाले को ये लगे कि ये सिर्फ़ एक सिंपल वीडियो फ़ाइल है या सिंपल सी फोटो है। तो करना क्या है, जैसे मैंने दिखाना है आपको भी ये सिर्फ़ एक गाना है जो आप चला रहे हो, तो आपको क्या करना है, ये गाने का नाम आपने चेंज कर दिया ए डॉट एम पी थ्री, और जो जिसके अंदर आपने data रखना है उस फोल्डर का नाम आप कुछ भी कर सकते हो, ए बी सी। मैं इसका नाम बी कर देता हूँ, आपको आसानी होगी इसको करने के लिए। जैसे मैंने ये बी कर दिया।
तो अब हमारे पास दो फाइलें हैं और भी ये टेक्स्ट जो data दो एक्स्ट्रा फोल्डर है वो मैंने डिलीट कर दिया। तो हमारे पास ये सिर्फ दो फाइलें हैं, एक में हमारा data है और दूसरे में हमारी फाइल है। तो करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आप देखो आपका data आपने किस ड्राइव में डाला है। तो मैंने डी ड्राइव चुनी है इसके लिए, तो क्योंकि इसमें जाना और आना आसान हो जाता है। और इसके अंदर मैंने टेस्ट नाम का एक फोल्डर बना रखा है, आप चाहे तो अपने फोल्डर का नाम कुछ भी कर सकते हैं। मैं टेस्ट की जगह data कर देता हूँ, आसानी होगी आपको जानने के लिए। तो मैंने ये एक जिप फोल्डर खोल रखा था, उसका एरर आ रहा है, तो मैंने ये नाम चेंज कर दिया data के नाम से। एक मिनट, ठीक है, ये मैंने फोल्डर का नाम data के नाम से रख दिया। तो करना क्या है, आपको command promote खोलना है। तो स्टार्ट में जाकर आप सिंपली सी एम डी लिखेंगे तो ऊपर command promote का वो ई एक्स ई नजर आ जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपको सीधा सी ड्राइव की ऑप्शन में ले जाएगा। वहां से आपको क्या करना है, यहाँ पर डी, क्योंकि आप मेरा जो data है मैंने डी ड्राइव में रखा हुआ है, तो मैं डी सेलेक्ट करके दो बिंदी और एक स्लैश का निशान देकर या दो बिंदी ही लगा देंगे, उसके बाद एंटर लगा देंगे। तो जैसे ये हमारी एंट्री होगी डी ड्राइव के अंदर, तो डी ड्राइव के अंदर एंट्री होनी है। इसमें हमारा जो हमने फोल्डर बनाया है वो उसका नाम है data. तो उस फोल्डर को डॉस बेस पे खोलने के लिए आपको क्या करना होगा, सी डी एक कमांड होती है वो लगानी है और स्पेस डा टा नाम से जो आपका फोल्डर का नाम है वो रखना है और आपको उसके एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आप उस फोल्डर के अंदर प्रवेश कर जाओगे और डी I R एक कमांड होती है जिससे ये पता लगाया जाता है कि उस फोल्डर के अंदर कितनी फाइलें हैं। तो मैंने डी I R किया तो इसके अंदर दो फाइलें दिखा रहा है, ए डॉट एम पी थ्री और बी डॉट जिप। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर बहुत सारे लोगों को अगर कमांड पता भी है वो ये गलती कर देते हैं, जिप फोल्डर को वो आगे कर देते हैं, data फोल्डर को जो सा छिपाना होता है उसको आगे करते हैं और जो सा दिखाना होता है उसको पीछे करते हैं। ये सबसे बड़ी गलती है सब दोस्तों, क्योंकि जो चीज हमें दूसरों से छिपानी है उसको हमेशा पीछे करते हैं। मतलब कि जैसे मैं इसमें एक कमांड लगा रहा हूं कॉपी, dot copy slash space slash B ये होते हैं बाइनरी फाइलों को जोड़ने के लिए, बाइनरी फाइल्स दिखाने के लिए। तो इसके बाद अगर मैंने दिखाना है दूसरों को कि उनके सामने ये फ़ाइल शो हो तो मैंने क्या करना है, A dot M P three, मैंने ये ऑडियो फ़ाइल लोगों को दिखानी है। और दूसरा मैं एक और बताता हूँ, जैसे मैंने ये A dot M P three कर दिया, अब इसके साथ दूसरी फ़ाइल जो मर्ज करनी है वो है data की, जो हमने छिपा के रखना है। तो पीछे प्लस का निशान हम लगा देंगे, भी दूसरी फ़ाइल जोड़नी है तो प्लस के निशान पे हम B dot zip Z I P ये फ़ाइल हमने इसके साथ जोड़नी है। अब पीछे एक नाम लिखना है, वो हमेशा याद रखना, इन दोनों फाइलों से अलग नाम चूज करना है आपको। जैसे ए बी तो फ़ाइल का नाम है, आप ए बी नाम रख सकते हैं। और यहाँ पर आपको डॉट जो आगे वाली फ़ाइल की एक्सटेंशन है वो लगानी है, जैसे A B dot M P three, क्योंकि हमें दूसरों को दिखाना है कि ये एक एम पी थ्री गाना है। अगर आप यहाँ पर डॉट जिप कर देते हो तो आपका data हिडन नहीं होगा, बल्कि अगले के सामने शो हो जाएगा कि ये data है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जौन सी फ़ाइल दूसरों को दिखानी है उसका एक्सटेंशन वही रखना है। जैसे A dot M P three मेरे को दिखानी है तो मैं ये एम पी थ्री गाना दिखाना है तो मैं A B dot M P three करूंगा। उसके बाद क्या कर देना है दोस्तों, सिंपली एंटर कर देना है। जब हम एंटर करेंगे तो ये दोनों फाइलें मर्ज हो जाएंगी एक फाइल के अंदर। ये एक फाइल कॉपी का मतलब है भी ये दोनों फाइलें जो अलग-अलग एक्सटेंशन की थी वो एक एक्सटेंशन की फाइल में कॉपी हो गई हैं। और हम जब डी I R जो डायरेक्टरी की कमांड होती है उससे हम चेक करेंगे तो आपके सामने क्या देखेंगे, ये A B dot M P three की फाइल एक बन गई है। हम फोल्डर को खोल के भी दे सकते हैं, जैसे डी ड्राइव में हम फोल्डर को खोलते हैं data का, उसको फोल्डर को खोलते हैं तो हमारे सामने ये एक फाइल बन के तैयार हो गई है। तो इस फाइल पे जब हम डबल क्लिक करेंगे,
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को रेड बटन दबाकर और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आने वाली हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
तो दूसरे के सामने ये वाली ऑडियो ऑडियो चलेगी, उसको पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर आपका कोई खुफिया data, कोई secret डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं।
और आप इस फ़ाइल को किसी को भी मेल भी कर देंगे तो दूसरे बंदे को नहीं पता चलेगा कि इस फ़ाइल के अंदर आपका कोई secret data भी है। तो ये बहुत बढ़िया मेथड है दोस्तों, बिना किसी software के अपने data को सेव करने का। और यहाँ पर एक और मैं आपको बात को बता दूँ, मैंने ये एक्सटेंशन शो कर रखी है, कुछ लोगों के कंप्यूटर में ये एक्सटेंशन शो नहीं होती। जैसे ये A B dot M P three ये एक्सटेंशन है, कुछ लोगों के कंप्यूटर की सेटिंग ऐसी होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप ऑर्गेनाइज के ऑप्शन में जाएँगे, विंडो सेवन में दिखाता हूँ, बाकी दूसरी विंडोज़ के अंदर भी जो फोल्डर ऑप्शन का ऑप्शन होता है वहाँ पर आप जा सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ऑर्गेनाइज के ऑप्शन में आप जब आप क्लिक करेंगे तो ये है फोल्डर ऑप्शन, यहाँ पर गए, और ये है व्यूज का ऑप्शन। यहाँ पर आप देख रहे होंगे don't show hidden file and folder का जो ऑप्शन आ रहा है, इसके नीचे लिखा रहा है show hidden file folder and drive. इसके नीचे के ये तीन क्लिक हर एक विंडोज के अंदर बाय डिफॉल्ट लगे होते हैं। उसका मेन मकसद होता है फाइल की एक्सटेंशन को शो नहीं होने देना। जैसे ये सिर्फ एम पी थ्री गाना है, लेकिन इसके पीछे एम पी थ्री नहीं लिखा हुआ। और ये नीचे जैसे जिप फोल्डर है तो ये सिर्फ किताब से आपको पता लग रहा है अभी ये जिप फोल्डर है, अदरवाइज इसका कोई एक्सटेंशन आपको शो नहीं हो रही। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ऑर्गेनाइज के फोल्डर में जाकर फोल्डर ऑप्शन में जाना है, व्यूज में जाकर show hidden file and folder पे क्लिक करने के बाद नीचे के तीनों क्लिक हटा देने हैं। यस करने के बाद अप्लाई और ओके कर देना है। इससे क्या होगा, आपकी एक्सटेंशन शो हो जाएगी और आपको ये data ढूँढने में आसानी हो जाएगी। उसके बाद क्या करना है आप दोस्तों, आपको जो हमने फाइल बनाई है A B dot M P three, इसको हमने रीनेम कर देना है। रीनेम में हमने आगे का नाम नहीं चेंज करना, पीछे की एक्सटेंशन चेंज कर देनी है। और एक्सटेंशन चेंज करके हमको कौन सी एक्सटेंशन डालनी है, जो हमने फाइल मर्ज करते वक्त पीछे की एक्सटें-, पीछे की फाइल की जो एक्सटेंशन थी, जैसे डॉट जिप, तो हमको क्या करना है, डॉट जिप लिख देना है और एंटर कर देना है। जब हम एंटर करेंगे तो हमारे सामने ये यस का ऑप्शन मांगेगा, हमको यस कर देना है और ये आपके सामने आपका data खुल जाएगा। उसको खोल सकते हो आप, उसको अगर आपने एक्सट्रैक्ट करना है, एक्सट्रैक्ट करके किसी भी फोल्डर में आप डाल सकते हो। जैसे मैं इसको यहीं पे एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ तो ये हमारे सामने एक ए बी का जिप फोल्डर बन गया है। इसको जब हम खोलेंगे इसके अंदर वही हमारा टेक्स्ट फोल्डर बन जाएगा। जब उसको खोलेंगे तो इसके अंदर हमारी जो भी हमने वीडियोस फाइल्स जो भी हमने डाल रखा है वो हमारे साथ खुल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बहुत बस इतना ही, बहुत लंबी वीडियो हो गई है तो सॉरी, आगे से कम करके दिखाएँगे और ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करना। तब तक के लिए धन्यवाद और ऐसी बहुत सारी ट्रिक्स आपको मैं बताता रहूँगा छोटी छोटी वीडियो में। धन्यवाद।